हेलो दोस्तों, आप लोगों का स्वागत है पगला एक्सप्लेन चैनल पे। तो आज हम लोग एक और न्यू manhwa को एक्सप्लेन करेंगे जो कि एपोकलिप्स manhwa होने वाली है। इस manhwa का नाम है starting from zero in doomsday. तो चलिए जानते हैं इस एपिसोड की कहानी को बिना किसी देरी के। एपिसोड की शुरुआत में हमें बताया जाता है कि तबाही के तीन दिनों बाद ये पूरी दुनिया बर्फ के तूफान से ढक गई थी। ऐसा पहले कभी भी नहीं हुआ था, लेकिन इसके बाद ही पूरी दुनिया के अंदर मॉन्स्टर्स दिखने लगे थे। इसके बाद हम लोग एक मार्केट स्ट्रीट को देखते हैं जहाँ पे कई सारे मॉन्स्टर इधर उधर घूम रहे थे। उन्हीं के बीच में हम लोग एक डॉग को देखते हैं जो कि एक कन्वीनियंस स्टोर को बाहर खड़ा होकर गार्ड कर रहा था। इसी के बाद ही हम लोग मेन कैरेक्टर को देखते हैं जो कि कन्वीनियंस स्टोर के अंदर घुस के मेडिकेट की सप्लाईज ले रहा था और जो डॉग बाहर खड़ा होकर गार्ड कर रहा था वो इसी का ही पेट है। जिसके बाद मेन कैरेक्टर की मेडिकल सप्लाई पूरी हो जाती है तो वो खाना ढूंढने के लिए आगे जाने लगता है। तभी उसको काउंटर के ऊपर पड़ा हुआ एक फोन मिलता है जो कि ओल्ड मॉडल था। मेन कैरेक्टर कहता है कुछ ना होने से तो कुछ ही ठीक अच्छा है। फिफे ने बोला था कि मुझे उसके लिए इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस लाना होगा तो मैं इसी को ही लेके चलता हूँ। जिसके बाद मेन कैरेक्टर उस फोन को अपने बैग में रख लेता है। जिसके बाद मेन कैरेक्टर स्टोर से बाहर निकलता है तो बर्फ की हवाओं की वजह से उसकी बॉडी ठिठुर जाती है। जिसके बाद वो अपने टेम किए गए पेट को इशारा करता है और वो दोनों ही गाड़ियों के पीछे से वहां से खिसकने लगते हैं। मेन कैरेक्टर बताता है कि मॉन्स्टर पूरी गली के अंदर भरे हुए हैं, यहाँ तक कि पूरी जगहों पे इंसानी बॉडीज का ढेर बना हुआ है, जहाँ देखो वहाँ पे लाशें पड़ी हुई हैं। फिर मेन कैरेक्टर देखता है कि उसको जिस रास्ते से सुपरमार्केट जाना है उसी रास्ते के बीच में कुछ मॉन्स्टर किसी इंसानी बॉडी को खा रहे थे। इसीलिए मेन कैरेक्टर अपने डॉग से इशारों इशारों में कहता है कि तुम उन्हें जाके डिस्ट्रैक्ट करो, तब मैं यहाँ से निकल जाऊंगा। उसका डॉग आगे से थम्स अप करते हुए कहता है ये। मेन कैरेक्टर बताता है कि तबाही के शुरुआती दिनों में ही मैंने इसको टेम कर लिया था, इसीलिए मुझे बाकी मॉन्स्टर से निपटने में ज्यादा दिक्कत नहीं होती है। जिसके बाद वो डॉग उन दोनों मॉन्स्टर के पास जाता है और उनसे अपनी भाषा में कुछ बातें करने लगता है। वो दोनों मॉन्स्टर उसकी बात को समझ नहीं पाते हैं या फिर कुछ भी करते हैं, लेकिन तभी वो डॉग अपने साइद को बाहर निकालता है और उनके गले को काट देता है। और जो एक मॉन्स्टर बच गया था तो उसके पीछे मेन कैरेक्टर आता है जो उसके सर के ऊपर डंडा मार के उसका भी खेल खत्म कर देता है। मेन कैरेक्टर डॉग के सर को सहलाते हुए कहता है मैंने सोचा भी नहीं था कि तुम इतनी जल्दी समझ जाओगे। इसके बाद मेन कैरेक्टर और उसका डॉग जल्द ही सुपरमार्केट पहुंचने वाले थे। रास्ते के बीच में जो भी लो लेवल क्लास के मॉन्स्टर थे उनको इनसे कोई भी खतरा नहीं था, लेकिन अचानक से मेन कैरेक्टर के बैग में जो फोन रखा हुआ था वो अचानक से बजने लगता है, जिससे मेन कैरेक्टर अपने सर के ऊपर हाथ रख के कहता है कि मेरा लक इतना ज्यादा खराब क्यों है। और बेशक वहाँ पे आवाज होने की वजह से कई सारे मॉन्स्टर उनकी तरफ भागते हुए आ रहे थे।
डॉग और मेन कैरेक्टर दोनों उन्हें रोकने की कोशिश करते हैं, लेकिन तादाद ज्यादा होने की वजह से उन्हें उस जगह से भागना ही पड़ता है। लेकिन तभी एक मॉन्स्टर मेन कैरेक्टर से आगे निकल जाता है और उसके ऊपर अटैक करता है। लेकिन मेन कैरेक्टर के पास जो डंडा था वो उसका इस्तेमाल करते हुए उसके सर को फोड़ देता है और कहता है कि मेरे रास्ते से हटो। जब मेन कैरेक्टर पीछे की तरफ देखता है तब उस डॉग को भी काफी ज्यादा दिक्कत हो रही थी उन सभी मॉन्स्टर के साथ अकेले निपटने में। मेन कैरेक्टर उससे कहता है लड़ाई करना बंद करो, लेकिन उसका डॉग उसकी बातें नहीं सुनता है। तो मेन कैरेक्टर अपने मन के अंदर सोचता है कि अगर ये फाइट करता रहा तो ये मेरे साथ यहीं पे मरेगा। तभी अचानक से एक मॉन्स्टर मेन कैरेक्टर के ऊपर अटैक कर देता है, जिसको मेन कैरेक्टर डिफेंड नहीं कर पाता है। तभी उसका डॉग आगे बढ़ता है, जो कि अपने फावड़े की मदद से आसानी से उसके अटैक को ब्लॉक कर लेता है। जिसके बाद कई सारे मॉन्स्टर उस डॉग के ऊपर अटैक कर देते हैं और उसे चारों तरफ से घेर लेते हैं। इसीलिए मेन कैरेक्टर को ना चाहते हुए भी वहां से भागना पड़ता है। मेन कैरेक्टर कहता है जब ये स्टूपिड डॉग मेरे सामने आया था तब इसका यही मतलब था कि मुझे यहाँ से अकेले ही भागना पड़ेगा। लेकिन अगले ही पल कोई मेन कैरेक्टर के ऊपर तगड़ा अटैक करता है, जिसके अगले सीन में हम लोग देखते हैं कि मेन कैरेक्टर घालत अवस्था में एक जगह पे पड़ा हुआ था और जब वो अपनी आंख खोल के सामने की तरफ देखता है तब उसके सामने एक बड़ा सा मॉन्स्टर था जो उसकी तरफ चलते हुए आ रहा था। मेन कैरेक्टर कहता है क्या यही हमारी ताकत के बीच में अंतर है। जिसके अगले सीन में हम लोग देखते हैं कि मेन कैरेक्टर के छोटे पाउच से एक कार्ड बाहर निकलता है जो अगले ही पल टूट के बिखर जाता है और जब मेन कैरेक्टर की आंखें खुलती हैं तब वो किसी रूम नंबर के बाहर खड़ा था। जिसके बाद हमें पता चलता है कि मेन कैरेक्टर फिर से रिकार्नेट हो गया है। जिसके बाद हम लोग कमरे के अंदर देखते हैं तो हमें पता चलता है कि कमरे के अंदर रहने वाला कोई साइंटिस्ट या फिर हैकर था जो कि अपने ब्लूटूथ, इंटरनेट या फिर वाईफाई किसी भी तरह के कनेक्शन को कनेक्ट करने की कोशिश करता है तब वो इंटरप्ट यानी कि कनेक्ट नहीं होता है। और बोनस के तौर पे हमें पता चलता है कि वो साइंटिस्ट एक लड़की है जो कि कहती है कि मैंने काफी भारी मात्रा में उससे पहले ही एडवांस ले लिया था, तो फिर डेडलाइन के समय में डिपॉजिट करते समय इतनी ज्यादा दिक्कतें क्यों आ रही हैं। लेकिन तभी उस लड़की को दरवाजे के ऊपर नॉक नॉक की आवाज सुनाई देती है। वो लड़की पूछती है कौन है भाई, जिसपे वो बताता है कि हम इंटरनेट ठीक करने वाले हैं। वो लड़की कहती है कि तुम तो काफी तेज हो। जिसके बाद वो दरवाजा को खोलते हुए कहती है कि मेरे इंटरनेट में कोई दिक्कत आ गई है। तो आगे से मेन कैरेक्टर मुस्कुराते हुए कहता है कि हम लोग तेज ही काम करते हैं क्योंकि हमारी सर्विस का मेन मोटिव यही है कि हम जितने जल्दी हो सके उतने जल्दी कस्टमर की नीड को पूरा कर सकें। क्योंकि इस लड़की का आईक्यू मुझसे ज्यादा था इसीलिए वो तुरंत ही पहचान लेती है कि ये कोई फ्रॉड है। क्योंकि मेन कैरेक्टर के दोनों हाथ खाली थे और ना ही उसके पास काम करने वाले कपड़े थे, ना तो उसके पास काम करने वाला कार्ड था और ना ही आधार कार्ड। और उसके अलावा सबसे बुरी चीज मेन कैरेक्टर की इविल स्माइल। इसीलिए वो लड़की मेन कैरेक्टर की आंखों के ऊपर पेपर स्प्रे मारते हुए कहती है कि मेरे पास भी मत आना, मैंने तुम्हारे जैसे स्कैमर्स को बहुत देखा है।
लेकिन ये मेरा पहली बार है जब मैंने तुम्हारे जितने बेवकूफ स्कैमर को देखा है। लेकिन मेन कैरेक्टर उस पेपर स्प्रे को पकड़ लेता है और उस लड़की से कहता है, मुझे पहले से ही पता था कि तुमने अपने पीछे ठरकियों को मारने वाला पेपर स्प्रे छुपा के रखा है और तुम्हारे लिए अच्छा होगा कि तुम मेरे अंडे फोड़ने के ऊपर गिव अप कर दो, नहीं तो तुम्हें इसका हर्जाना भरना पड़ेगा किसी और चीज से। इसलिए अच्छे से मेरी बात सुनो, तुम जो भी कदम उठाने वाली हो मुझे उसके बारे में पहले से ही पता है। इसके बाद मेन कैरेक्टर उस लड़की का नाम लेता है और कहता है, मिस जू फेफे, आपको शांत रहना होगा। लेकिन फेफे मेन कैरेक्टर से कहती है, लेकिन तुम हो कौन और तुम्हें मेरा नाम कैसे पता? मेन कैरेक्टर उसे कहता है, तुम मुझे अच्छे से देखो, तुम्हें याद आ जाएगा। फेफे मन में कहती है, ये बात पक्की है, मैं इसको नहीं जानती हूँ, लेकिन ये फिर भी जाना जाना सा लगता है। मेन कैरेक्टर आगे से रस्सियां बाहर निकालते हुए कहता है, चलो कोई बात नहीं, अच्छा यही होगा कि हम लोग समय को ना गवाते हैं। फेफे चिल्लाते हुए कहती है कि तुम क्या करने वाले हो। इसके बाद फेफे मेन कैरेक्टर से कहती है, मुझे जाने दो और तुम मेरे सामान को क्यों छू रहे हो। लेकिन मेन कैरेक्टर किसी चीज को ढूंढते हुए कहता है कि वो यहाँ पे क्यों नहीं है, मुझे अच्छे से याद है कि जब मैं पिछली बार यहाँ पे आया था वो चीज यहीं पे थी। इसके बाद हम लोग फेफे को पूरे तरीके से देखते हैं और दोस्तों सच में मुझे इसका फिगर पसंद आया, I really like it. Feifei main character से कहती है कि तुम मेरी चीजों को नीचे गिराना सबसे पहले बंद करो, तुम उनमें से किसी भी चीज की कीमत को अदा नहीं कर सकते हो। मैं एक हाई रैंकिंग प्रोफेशनल टेक्नीशियन हूँ और मैं गवर्नमेंट के साथ काफी टाइम से काम कर रही हूँ। अगर तुमने मुझे उकसाने की कोशिश की तो तुम जल्दी ही मारे जाओगे। लेकिन मेन कैरेक्टर पीछे मुड़ के बड़ी बड़ी चीजों की तरफ देखने लगता है। फेफे उससे कहती है कि तुम मेरी ब्रेस्ट की तरफ क्यों देख रहे हो। मेन कैरेक्टर आगे बढ़ता है और उसी जगह पे हाथ मारता है, लेकिन हमें पता चलता है कि मेन कैरेक्टर के बुरे इरादे नहीं थे। दरअसल वो फेफे के गले में एक चिप लटकी हुई थी, उसको ढूंढ रहा था, जो कि मेन कैरेक्टर सक्सेसफुली फेफे के गले से बाहर निकाल लेता है। मेन कैरेक्टर फेफे से कहता है, अच्छा तो ये यहाँ पे था, ये इतनी जल्दी हुआ कि तुमने इसको टेबल के ऊपर रखा ही नहीं था। यही मैं एक हाई रैंकिंग प्रोफेशनल टेक्नीशियन से महसूस कर सकता हूँ। यहाँ तक कि देखने में स्टोरेज की भी काफी ज्यादा हाई लगती है। फेफे उसे पूछती है कि तुम्हें ये सब कैसे पता है। मेन कैरेक्टर कहता है, मुझे सिर्फ इतना ही नहीं, मुझे तो ये भी पता है कि इसको कहाँ पे लगाना है, पेंटिंग के पीछे। इतना कहने के बाद मेन कैरेक्टर एक पेंटिंग को हटाता है तो उसके पीछे एक लॉकर था। फेफे चिल्लाते हुए पूछती है कि तुम्हें ये सब कैसे पता है। मेन कैरेक्टर आगे से उस चिप को अंदर डाल देता है और कहता है, लाइट तो जल गई, अब ये खुलने वाला है। इसके बाद वो लॉकर खुलता है तो अंदर काफी सारी बच्चे वाली चीजें रखी हुई थी। मेन कैरेक्टर कहता है, पता नहीं लड़कियां ऐसी घटिया चीजें छुपाने वाली जगह पे क्यों रखती हैं, पता नहीं कौन चोर इन्हें लेके जाना चाहेगा। और उन्हीं सब चीजों के बीच में वो चीज थी जो मेन कैरेक्टर को चाहिए थी। हमें बताया जाता है कि main character dark golden trust card को ढूंढ रहा था।
मेन कैरेक्टर कहता है चलो मुझे कार्ड्स तो मिल गए, लेकिन पिछली बार मेरे ऊपर एक लेजर लाइन ने अटैक किया था। फिर मेन कैरेक्टर से कहती है कि वो सभी चीजें मेरी बहुत खास हैं। जिसके बाद हम लोग देखते हैं कि एक रोबोट मेन कैरेक्टर के ऊपर अटैक करता है जो कि लेजर लाइट मार रहा था, जैसा कि मेन कैरेक्टर ने अज्यूम किया था। कार्ड्स मेन कैरेक्टर को बताते हैं कि अवेकन यूजर जो इन कार्ड्स का इस्तेमाल करेगा वो हर बार मरने के बाद दोबारा रिकार्नेट होगा। कार्ड्स का इस्तेमाल होने के बाद कार्ड्स हमेशा के लिए गायब हो जाएंगे, जिससे मेन कैरेक्टर समझ जाता है कि उसका रिकार्नेशन सिर्फ कुछ ही नंबर्स में होगा। मुझे अभी तक पूरी चीजें तो नहीं पता है, लेकिन शायद जितने कार्ड्स हैं मेन कैरेक्टर उतनी बार ही रिकार्नेट हो सकता है। लेकिन तभी वो रोबोट मेन कैरेक्टर के ऊपर लेजर लाइट से अटैक करता है, जिसको मेन कैरेक्टर आसानी के साथ डॉज कर लेता है क्योंकि उसे ये सब कुछ पहले से ही पता है। हमें पता चलता है फेफे अपने ब्रेसलेट की मदद से उस रोबोट को कंट्रोल कर रही थी, जिसके बाद वो मेन कैरेक्टर से कहती है कि तुमने मेरी खास चीजों को छुआ है, इसीलिए अब तुम्हें उसकी कीमत खुद की मौत से चुकानी पड़ेगी। मेन कैरेक्टर लेजर लाइट्स को डॉज करते हुए कहता है फेफे तुम कैसे इतनी खतरनाक चीज को कंट्रोल कर सकती हो। लेकिन फेफे आगे से कहती है कि मुझे कुछ भी समझ में नहीं आ रहा है, बस तुम मरो। तुम बस एक लालची ठरकी हो जिसने मेरी खास चीजों को छुआ है, जिनके साथ मेरी पुरानी मेमोरीज जुड़ी हुई थी, इसीलिए तुमको मरना पड़ेगा और मैं तुमको कभी भी माफ नहीं करूंगी। जिसके अगले ही सीन में वो रोबोट उल्टा फेफे के ऊपर ही अटैक करता है और वो लेजर बीम फेफे के बॉलों को छू के निकल जाती है, जिससे फेफे दंग रह जाती है। फिर हमें पता चलता है फैट बॉल जो कि उस रोबोट का नाम है वो ज्यादा कमांड लेने की वजह से गुस्सा हो गया था, जिसके बाद वो उल्टा फेफे के ऊपर ही अटैक करने लगता है। लेकिन तभी मेन कैरेक्टर आगे बढ़ता है जो कि फेफे को बचा लेता है और सोफे के पीछे छुप जाता है। जिसके बाद मेन कैरेक्टर किसी चीज को उठाता है और फैट बॉल की तरफ फेंक के मारता है, इससे फैट बॉल वहीं पे डिस्ट्रॉय हो जाता है। मेन कैरेक्टर फेफे से कहता है ये फैट बॉल भी तुम्हारी मेमोरीज का हिस्सा था, लेकिन इसने तुम्हें मार ही दिया था। मेन कैरेक्टर फेफे से कहता है सुनो, मैंने तुम्हारी जान बचाई है, इसीलिए मैं इन ब्लैक कार्ड्स को गिफ्ट के तौर पे रख रहा हूँ तुम्हारी जान बचाने के लिए, जिसके लिए फेफे मान जाती है। फेफे कहती है तो तुम मेरे घर में ताला तोड़ के पैसे चुराने या फिर मुझे मारने के लिए नहीं घुसे थे, बल्कि इन कार्ड्स के लिए घुसे थे। लेकिन मेन कैरेक्टर फेफे से कहता है कि ये काफी ज्यादा जरूरी है, इनका इस्तेमाल हम लोग तबाही के दिनों में जिंदा रहने के लिए करेंगे। मुझे इनके पहले सीक्रेट्स के बारे में नहीं पता था, लेकिन जब तक मुझे पता चला तो काफी देर हो गई थी। जिसके बाद हम लोगों को एक फ्लैशबैक दिखाया जाता है जहाँ पे कई सारे सोल्जर्स मेन कैरेक्टर के ऊपर अटैक कर रहे थे उससे कुछ चीज छीनने के लिए। वो सभी सोल्जर मेन कैरेक्टर से कहते हैं बच्चे तुम जिंदा बच नहीं सकते हो और ना ही हमसे भाग सकते हो, हम तुम्हें ये ऑफर देते हैं वो सारे ब्लैक कार्ड्स हमारे हवाले कर दो, जिससे हम तुम्हें जिंदा रहने देंगे और अपने ग्रुप में ज्वाइन भी कर लेंगे। मेन कैरेक्टर उनसे कहता है कि मैं इतना बेवकूफ नहीं हूँ जो तुम्हारे ऊपर यकीन करूंगा। इस बंदे ने उसी टी शर्ट को पहना हुआ है जो कि उस बंदे ने दी थी जिसने पहले ही सरेंडर कर दिया था, लेकिन तुमने उसे मार दिया। भले ही मैं ये कार्ड्स तुम्हारे हवाले कर दूं, लेकिन इसके बावजूद तुम लोग मुझे मार दोगे।
मेन कैरेक्टर कहता है, मेरा कमांडर मर चुका है और मेरी टांग अभी भी घायल है और मैं यहाँ से किसी भी कीमत पे बच के नहीं निकल सकता हूँ। ऐसा लगता है कि मैं यहीं पे मरने वाला हूँ। इसके बाद मेन कैरेक्टर्स उन ब्लैक कार्ड्स को बाहर निकालता है और कहता है, ये सब कुछ तुम्हारी वजह से हो रहा है क्योंकि तुमने मुझे चुना। तुम्हें मेरी जगह पे किसी ऐसे अवेकनर को चुनना चाहिए था जो कि प्रो होता, लेकिन तुमने थर्ड ग्रेड के अवेकनर को चुना जो कि मैं था। अगर मैं तुम सभी से पहले मिला होता तो आउटकम इससे अलग होता। इसके बाद मेन कैरेक्टर तीन कार्ड्स को बाहर निकाल लेता है और बाकी बचे कार्ड्स को बाहर फेंक देता है और उन लोगों से कहता है कि गोलियां मत चलाना, मैं सरेंडर करता हूँ, मैं तुम लोगों के ग्रुप को ज्वाइन करने के लिए रेडी हूँ। ये रहा वो आर्टिफैक्ट और वेपन, इसीलिए अब गोली मत चलाना। वो लोग जैसे ही देखते हैं कि कार्ड्स बाहर आ गए हैं तो वो भागते हुए जाते हैं और ब्लैक कार्ड्स को उठा लेते हैं और मेन कैरेक्टर से कहते हैं कि अगर तुमने ये हमें पहले ही दे दिया होता तो तुम इस तरह की सिचुएशन में फंसते ही नहीं, लेकिन क्योंकि आर्टिफैक्ट अब मेरे हाथों में आ चुके हैं इसीलिए हमें तुम्हारी कोई भी जरूरत नहीं है, तो तुम मर सकते हो। मेन कैरेक्टर कहता है, मुझे ये पहले से ही पता था, भले ही मैं हाई लेवल के फायर मैजिक कार्ड्स को इस्तेमाल नहीं कर सकता हूँ, लेकिन मैं कुछ को तो कर ही सकता हूँ जिसके साथ मैं अपने आप को ही नहीं। लेकिन अगर मैं गलत नहीं हूँ तो फिर यहाँ पे काफी सारा तेल है। इसके बाद वो सभी लोग वहां से भागते हुए कहते हैं कि अगर जिंदा रहना चाहते हो तो फिर यहाँ से भागो, वो लड़का पागल हो चुका है, वो अपने साथ इस पूरी जगह को उड़ाने वाला है। अगर हम लोग उस धमाके की चपेट में आ जाते हैं तो यकीनन हम लोग मारे जाएंगे। इसके बाद हम लोग देखते हैं कि मेन कैरेक्टर ने अपने साथ उस पूरे आइलैंड को ही उड़ा दिया था। फेफे हैरान होकर पूछती है, क्या तुमने सच में अपने साथ उस पूरे आइलैंड को उड़ा दिया था? लेकिन तुम तो मेरे सामने जिंदा खड़े हो, कहीं इसका मतलब वो तो नहीं। मेन कैरेक्टर उससे कहता है, हाँ मैं दोबारा रिकार्नेट हुआ हूँ। लेकिन फेफे मेन कैरेक्टर के ऊपर हंसते हुए कहती है, क्या तुम पागल हो गए हो? ये सच में काफी ज्यादा फनी है अगर तुम मुझसे ये कह रहे हो कि मैं तुम्हारे ऊपर यकीन करूँ कि तुम फिर से रिकार्नेट हुए हो। मेन कैरेक्टर कहता है, मुझे पता है कि इस पे यकीन करना बकवास है, लेकिन यकीन करो। लेकिन फेफे आगे से हंसते हुए कहती है, बस बस मेरा पेट दर्द कर रहा है, ये सच में काफी यकीनन बकवास है अगर मैं उसके ऊपर यकीन करती हूँ। लेकिन मेन कैरेक्टर खिड़की के पास जाता है और कहता है, मुझे कुछ भी एक्सप्लेन करने की जरूरत नहीं है, सब कुछ पहले ही शुरू हो गया है। जिसके बाद वो खिड़की को खोलता है और फेफे से कहता है, जरा बाहर देखो, अपनी आंखों का इस्तेमाल करो ये कंफर्म करने के लिए कि मैंने जो कुछ भी कहा है वो सच है या नहीं। और जब फेफे बाहर झांक के देखती है तब उसकी आंखें फटी की फटी रह जाती हैं, क्योंकि आसमान के ऊपर से कई सारे उल्का पिंड नीचे गिर रहे थे और वो उल्का पिंड जहां जहां गिरते बड़े बड़े धमाके करते हैं। मेन कैरेक्टर जिसका नाम कॉन्गजी है वो फेफे से कहता है, ये तो बस शुरुआत है तबाही के दिनों की। वो सारे उल्का पिंड हर जगह पे इधर उधर गिरते जा रहे थे, इसीलिए सभी लोग अपनी जान बचा के इधर उधर भाग रहे थे। लेकिन इतनी ज्यादा तबाही मचने की वजह से जितनी भी रोडें थे वो सभी ब्लॉक हो गई थी। इसके बाद जब वो लोग पीछे मुड़ के देखते हैं तब धुएं के अंदर से कई सारे मॉन्स्टर्स बाहर निकलते हैं और वो मॉन्स्टर कोई छोटे मोटे नहीं थे, बड़े बड़े ड्रैगन्स थे।
और सभी लोग चिल्लाते हुए भागने लगते हैं कि कोई हमारी मदद करो। कॉन्गजी फिफे से कहता है कि चिंता ना करो, वो सारे उल्का पिंड इस बिल्डिंग के ऊपर नहीं गिरेंगे, हम लोग कुछ टाइम तक यहीं पे सेफ रहेंगे। फिफे नीचे की तरफ देखते हुए कहती है कि ये सब कैसे हो गया। हम लोग नीचे की तरफ देखते हैं तो कई सारे लोग भीड़ में इधर उधर भाग रहे थे और वो चिल्लाते हुए जा रहे थे कि हमारी मदद करो। कॉन्गजी फेफे से कहता है कि जब तक वो लोग शांत रहेंगे उन्हें कुछ भी नहीं होगा। ये सारे मॉन्स्टर दूसरे डायमेंशन से आए हैं जो कि इंसानों के ऊपर अटैक कर रहे हैं और जो लोग भी चुपचाप बिल्डिंग के अंदर छुपे रहेंगे वो इतनी जल्दी से डिस्कवर नहीं होंगे। कॉन्गजी फिफे से कहता है कि हमें काफी ज्यादा फूड सप्लाई की जरूरत पड़ेगी दो हफ्ते यहीं पे बिताने के लिए। फिफे उससे कहती है दो हफ्ते से तुम्हारा क्या मतलब है, बाहर की तरफ देखो, कौन यहाँ पे दो हफ्ते बिताना चाहेगा। क्या सबसे अच्छा आइडिया यहाँ से भाग के सर्वाइव करना नहीं होगा, यहाँ से भाग के किसी सेफ जगह पे जाना जहाँ पे आर्मी हमारे लिए इन सभी मॉन्स्टर्स को मार देगी। लेकिन कॉन्गजी कहता है कि ये नामुमकिन है, हम लोग भले ही यहाँ से भाग निकलें लेकिन इसके बावजूद सिर्फ मौत ही हमारा इंतजार करेगी। कॉन्गजी कहता है यहाँ पे ना ही कोई आर्मी होगी और ना ही कोई सेफ जगह, कुछ ही दिनों में पूरी दुनिया का मौसम बदल जाएगा और पूरी दुनिया बर्फीली आंधी के चपेट के अंदर आ जाएगी और इन सब की शुरुआत यूरोप के सेंटर से होगी और इस पूरी दुनिया की पॉपुलेशन और साथ ही में मॉन्स्टर की पॉपुलेशन 80% से नीचे गिर जाएगी और इस कंडीशन के अंदर सिर्फ वही लोग जिंदा रह सकते हैं जो जिंदा रहने के लिए सही तरीके का इस्तेमाल करेंगे। हम लोगों को चींटी की तरह चींटी की होल में घुस के रहना पड़ेगा या फिर हमें अपनी लाइफ को खतरे में डाल के आर्टिफैक्ट्स को ढूंढना पड़ेगा और कॉन्ट्रैक्ट को सील करके एवरेज ह्यूमन से ज्यादा ताकतवर बनना पड़ेगा। फिफे पूछती है आर्टिफैक्ट यूजर क्या होता है। कॉन्गजी फिफे को बताता है आर्टिफैक्ट यूजर्स मॉन्स्टर्स को मार सकते हैं और एक्सपीरियंस को गेन कर सकते हैं और यहाँ तक कि मैजिकल इक्विपमेंट को भी पा सकते हैं, जिसी के साथ ही वो लोग अपने और को और ज्यादा ताकतवर बना सकते हैं। कॉन्गजी एक आर्टिफैक्ट को खाते हुए कहता है तुम्हें ये सब चीजें सीखने की जरूरत नहीं है, तुम फ्यूचर में खुद ही ये सब जान जाओगी, लेकिन अगर तुम इस तरह के हालातों में जिंदा रहना चाहती हो तो फिर तुम्हें अच्छे आर्टिफैक्ट्स को यूज करना पड़ेगा। लेकिन फेफे कॉन्गजी से कहती है कि अब ये मत कहना कि तुम सच में उस चीज को खाने वाले हो। लेकिन अगले ही पल कॉन्गजी उसे निगल जाता है और फिफे देखते हैं कि कॉन्गजी जैसे ही उसे खाता है तो वो चमकने लगता है और फिफे उससे पूछती है कि तुम इस तरह से चमक क्यों रहे हो। लेकिन कॉन्गजी इसे देख के काफी खुश हो जाता है और कहता है कि ये सच में शुरू हो गया है। हमें बताया जाता है आर्टिफैक्ट की एनर्जी पूरी बॉडी के अंदर घूमती है और ये एक तरह से सेरेमनी होती है आर्टिफैक्ट यूजर बनने की। लेकिन अचानक से कॉन्गजी की बॉडी में कुछ होता है और उसकी बॉडी के अंदर काफी ज्यादा मात्रा में एनर्जी घूमने लगती है। कॉन्गजी कहता है कि ये एनर्जी पिछली बार से ज्यादा है, पता नहीं क्यों इस बार ऐसा हो रहा है। लेकिन तभी फिफे के कमरे के बाहर नॉक नॉक होती है। फिफे कहती है कि शायद वो पुलिस वाले होंगे जो हमें बचाने के लिए आए हैं, जिसके बाद वो दरवाजे को खोलने के लिए चली जाती है। लेकिन कॉन्गजी फिफे को रोकते हुए कहता है बेवकूफ लड़की, या कोई भी पुलिस इस तरह के सिचुएशन में किसी का दरवाजा नॉक करती है, दरवाजे को बिल्कुल भी मत खोलना। लेकिन तब तक फिफे ने दरवाजा खोल दिया था और हमें पता चलता है कि फिफे के सामने एक लिजार्ड मॉन्स्टर था जो आते ही फिफे के सीने के ऊपर अटैक करता है और उसके कपड़े फाड़ देता है। टिपिकल manhwa. जिसके बाद फेफे नीचे गिर जाती है और वो मॉन्स्टर उसे खाने वाला था, लेकिन तभी उसकी नजर कॉन्गजी के ऊपर पड़ती है। कॉन्गजी अपने मन के अंदर सोचता है अवेकनिंग अभी तक खत्म नहीं हुई है और मैं चाहते हुए भी अपनी बॉडी को हिला नहीं सकता हूँ। अगर उसने सच में मेरे ऊपर अटैक किया तो मेरा खेल यहीं पे खत्म होगा। फिर वो मॉन्स्टर भागते हुए कॉन्गजी के ऊपर अटैक करता है और उसको दीवार के अंदर धंसा देता है, जिससे कॉन्गजी की हालत काफी खराब हो जाती है। फेफे उसे पूछती है क्या तुम ठीक हो? कॉन्गजी उससे कहता है कौन सा इंसान इस तरह के सिचुएशन में ठीक हो सकता है। कॉन्गजी मन में कहता है कि मेरी सारी हड्डियां टूट चुकी हैं। जिसके बाद कॉन्गजी के मुंह से खून बहने लगता है और तभी वो मॉन्स्टर अपने पंजे को पीछे करता है और वो आखिरी बार मार के कॉन्गजी का खेल खत्म ही करने वाला था कि तभी फेफे उसके पीछे आती है, जो कि बैट लेके उसके ऊपर मारते हुए कहती है कि तुमने मेरी जान बचाई थी, इसीलिए अब मेरी बारी है। लेकिन इस कमीने का पंजा सच में काफी दर्दनाक था, लेकिन किस्मत से मेरे पास आर्टिफैक्ट की प्रोटेक्शन थी तो मैं बच गया। जिसके बाद वो मॉन्स्टर फेफे की तरफ मुड़ता है, लेकिन उसी टाइम पे कॉन्गजी की अवेकनिंग कंप्लीट हो जाती है और वो अब एक आर्टिफैक्ट यूजर बन चुका है। फेफे कॉन्गजी से पूछती है तुम्हारी चोटें इतनी जल्दी ठीक कैसे हो गई? तभी वो मॉन्स्टर कॉन्गजी के ऊपर फिर से अटैक करता है, लेकिन कॉन्गजी इस बार अवेकनर था, इसीलिए वो अपने हाथ का इस्तेमाल करता है और उसके सर के ऊपर अटैक करके उसको नीचे दबा देता है। कॉन्गजी कहता है मैं यकीन नहीं कर सकता हूँ, लेकिन इस बार अवेकन करने के बाद मेरी ताकत नॉर्मल ह्यूमन से पांच गुना ज्यादा है। जिसके बाद कॉन्गजी कहता है कि अब बारी मेरी है। जिसके बाद वो मॉन्स्टर के ऊपर अटैक करके उसके ऊपर घूंसों की बारिश कर देता है और उसके चीथड़े उड़ा देता है। फेफे कॉन्गजी से पूछती है कि तुम अचानक से इतने ताकतवर कैसे हो गए? लेकिन कॉन्गजी अपने मन के अंदर सोचता है कि इस बार अवेकन करने के बाद मेरी ताकत सच में पहले से काफी ज्यादा बढ़ चुकी है। तभी सिस्टम कॉन्गजी को सक्सेसफुली अवेकन होने के लिए बधाई देता है और उससे कहता है कि आप सक्सेसफुली हो गए हैं और आपके एट्रीब्यूट्स नीचे दिखाए जाते हैं। इसके बाद कॉन्गजी के सामने उसकी सिस्टम विंडो आती है, जिसके ऊपर कॉन्गजी के सारे स्टेटस और उसके पॉइंट्स लिखे हुए थे। फिर पूछती है ये हाई टेक्नोलॉजी कहाँ से आई है, क्या तुम इसको एक्सप्लेन कर सकते हो? कॉन्गजी उसे कहता है कि इसको एक्सप्लेन कर पाना काफी ज्यादा मुश्किल है, लेकिन क्या तुम इस पूरी दुनिया को एक गेम वर्ल्ड में बदलते हुए सोच सकती हो जहाँ पे मॉन्स्टर हैं और प्लेयर्स हैं और वो सारे क्रिएचर इस दुनिया में मॉन्स्टर्स हैं और जितने भी अवेकनर्स हैं वो सभी प्लेयर्स हैं। फेफे कहती है मैंने देखा था कि तुम्हें इतनी बड़ी चोट लगने के बावजूद तुम काफी जल्दी रिकवर हो गए थे, कि ये सब कुछ सच में अवेकनर्स के साथ रिश्ता रखता है। कॉन्गजी उसे कहता है हाँ तुमने सही अंदाजा लगाया, यहाँ पे कुछ ऐसे लोग हैं जिनकी बॉडी के अंदर पहले से ही मैजिकल पावर है और एक सीमित पहुंच तक पहुंचने के बाद वो अपनी सीमाओं को तोड़ देंगे और एक अवेकनर में बदल जाएंगे। जिसके बाद कॉन्गजी फेफे से पूछता है क्या तुम्हें चोट लगी है? फेफे उससे कहती है बिल्कुल भी नहीं, बस छोटी मोटे खरोचे आई हैं। कॉन्गजी उससे कहता है नॉर्मल ह्यूमंस का इस दुनिया में जीना काफी ज्यादा मुश्किल है, लेकिन अगर तुम मेरे साथ रहती हो तो मैं किसी भी कीमत पे तुम्हारी रक्षा करूंगा। फेफे अपने मन के अंदर सोचती है ये बच्चा बुरा नहीं है, शायद से मैंने इसको गलत समझ लिया था।
लेकिन तभी कॉन्गजी के सामने अवेकनर बनने के लिए उसके सामने रिवॉर्ड आते हैं, जो कि एक गोल्डन चेस्ट थी और दूसरी सिल्वर चेस्ट थी। यान अपने मन के अंदर सोच जाता है कि मुझे सिर्फ एक ही चेस्ट मिलनी थी तो दूसरी जरूर मॉन्स्टर की वजह से हुआ होगा। फेफे कॉन्गजी से कहती है कि इसे जल्दी से खोलो, देखते हैं कि अंदर क्या है। कॉन्गजी जब सिल्वर चेस्ट को खोलता है तब उसके अंदर हाई क्लास की स्टोरेज रिंग थी, इसको पाके कॉन्गजी काफी ज्यादा खुश हो जाता है, क्योंकि तुम्हें पता ही होगा कि तबाही के समय में स्टोरेज रखना कितना ज्यादा मुश्किल होता है। जिससे फेफे हैरान होकर पूछती है क्या ये सच में छोटी सी चीज इतनी सारी चीजों को होल्ड करके रख सकती है। लेकिन जब कॉन्गजी गोल्डन चेस्ट को खोलता है तब वो काफी हैरान हो जाता है और कहता है मैंने सोचा भी नहीं था कि मुझे यहाँ पे इस तरह की चीज मिलेगी, क्योंकि उस गोल्डन चेस्ट के अंदर एस रैंक की स्किल स्क्रोल थी, जिससे कॉन्गजी एक एस रैंक की स्किल को बड़े आराम से सीख सकता है। फेफे पूछती है क्या एस रैंक की स्किल सच में इतनी ज्यादा ताकतवर होती है। कॉन्गजी कहता है नॉर्मल अवेकनर को अवेकन करने पे सिर्फ ई रैंक की स्किल मिलती है और एस रैंक की स्किल काफी ज्यादा रेयर होती है, तो बेशक ये ताकतवर होगी। तुम इसका इस्तेमाल करके किसी भी चीज को समन कर सकते हो, यहाँ तक कि अगर तुम लेवल टू पे भी हो लेकिन इसके बावजूद तुम किसी जानवर को टेम कर सकते हो। और अभी के लेवल पे मैं सिर्फ एक को टेम कर सकता हूँ। जब हमारी दुनिया डूम्सडे में बदल जाती है तब मैजिकल पावर दूसरे डायमेंशन से हमारे वर्ल्ड में बहता है। इन मैजिकल पावर्स का इस्तेमाल हम लोग आर्टिफैक्ट्स में चेंज करके करते हैं और जैसे ही कॉन्ट्रैक्ट बन जाता है तो वो लोग वैसे ही अवेकन हो जाते हैं और आर्टिफैक्ट यूजर में बदल जाते हैं, जिससे न केवल वो लोग फिजिकली ताकतवर बनते हैं बल्कि मैजिकल पावर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अभी की मेरी स्किल के हिसाब से मैं सिर्फ एक ही मॉन्स्टर को टेम कर सकता हूँ, लेकिन जैसे जैसे मेरी स्किल की ताकत बढ़ेगी वैसे वैसे मैं और भी ज्यादा मॉन्स्टर्स को टेम कर सकता हूँ। और ऐसा कहा जाता है टेम का मतलब सिर्फ मॉन्स्टर्स को समन करना नहीं होता है, यहाँ तक कि मैं इंसानों को भी समन कर सकता हूँ, यहाँ तक कि किसी दूसरी ताकतवर स्पीसीज को भी। फेफे कहती है ये सुनने में तो सच में कमाल की गेमिंग स्किल लगती है। कॉन्गजी मुस्कुराते हुए कहता है कि मैं भी पहले यही सोचा करता था, लेकिन तभी फेफे चिल्ला के उसे कहती है कि अपने पीछे देखो, खिड़की से एक मॉन्स्टर तुम्हारे ऊपर कूद रहा है। जिसके बाद ही वो मॉन्स्टर खिड़की से अंदर आता है और वो डायरेक्ट कॉन्गजी को पकड़ लेता है और नीचे दबा देता है। कॉन्गजी कहता है कि मैं केयरलेस हो गया था, ये मॉन्स्टर पिछली बार नहीं आया था। विंडो खोलना एक एक्स्ट्रा एक्शन था जिसकी कीमत शायद मुझे अपनी जिंदगी देके चुकानी पड़ेगी। और जैसा कि तुम्हें पता होगा कि हमारा भविष्य हमारे ही हाथों में होता है, जैसे हम लोग फैसले लेते हैं वैसे ही हमारा भविष्य चेंज होता जाता है। और ऐसा ही कॉन्गजी के साथ हुआ। जैसे ही उसने विंडो खोली तो उसने पिछली लाइफ की तरह नहीं किया, उसने एक नई टाइमलाइन बना ली थी। तो बेसिकली कॉन्गजी अगर विंडो ना खोलता तो सब कुछ वैसा ही जाता जैसा उसकी पिछली जिंदगी में हुआ था। फिर फिर कॉन्गजी से कहता है जल्दी से यहाँ से भाग जाओ, मैं इसका सारा ध्यान अपनी तरफ खींचता हूँ, तब तक तुम यहाँ से निकल जाना, नहीं तो तुम भी इसके हाथों खा ले जाओगे। लेकिन जब फेफे देखती है कि वो मॉन्स्टर कॉन्गजी को खाने लगता है तब वो डर के मारे उस जगह से हिल भी नहीं पाती है। कॉन्गजी उसे कहता है तुम्हें मेरी चिंता करने की जरूरत नहीं है, मैं आधा अवेकनर बन चुका हूँ, इसीलिए मुझे जरा सी भी चिंता नहीं है। और वैसे भी मैं नॉर्मल ह्यूमंस के मुकाबले में काफी ज्यादा ताकतवर हूँ, भले ही मैं अभी अपनी बॉडी को हिला नहीं सकता हूँ, लेकिन मुझे इतनी आसानी से चोट नहीं लगेगी जब तक मेरी अवेकनिंग पूरी नहीं हो जाती है। फेफे उससे पूछती है तो फिर तुम चीख और चिल्ला क्यों रहे हो? लेकिन कॉन्गजी की किस्मत कुछ ज्यादा ही खराब थी, उसकी अवेकनिंग बस खत्म ही होने वाली थी।
लेकिन तभी कमरे के अंदर एक और मॉन्स्टर आ जाता है। कॉन्गजी फेफे से कहता है जल्दी से यहाँ से निकल जाओ और कुछ ढूंढ के लाओ, ये दोनों मेरे साथ अभी के अभी फाइट करने वाले हैं। फेफे वहां से जाते हुए कहती है कि तब तक तुम सावधान रहना। फेफे कमरे के अंदर जाते हुए कहती है तब तक तुम डटे रहो, मैं तुम्हें बचाने के लिए वापस जरूर आऊंगी। जोंगजी अपने मन के अंदर सोचती है कम से कम फेफे तो जिंदा रह सकेगी। लगातार रीजनरेट करने की वजह से मेरी बॉडी हर सेकंड दर्द में है, यहाँ तक कि मैं अपने शरीर को एक इंच भी हिला नहीं सकता हूँ और लगातार मॉन्स्टर्स के नंबर भी बढ़ते जा रहे हैं। क्या मैं सच में रिकार्ड होने के बाद सिर्फ कुछ ही मिनटों के अंदर ही मारा जाऊंगा? ब्लैक कार्ड ही मेरे रिकार्नेशन का आखिरी मौका है, मैं किसी भी कीमत पे इसे जाने नहीं दे सकता हूँ। लेकिन तभी जोंगजी देखता है कि उसका स्टेटस पहले से बढ़ने लगता है, यहाँ तक कि उसकी एचपी भी बढ़ने लगी थी। लेकिन वो मॉन्स्टर्स लगातार उसके हाथ और पैरों को काट के खाए जा रहे थे। कमरे के अंदर हम लोग फेफे को देखते हैं जो कि अपने टेक्निकल स्किल का इस्तेमाल करते हुए किसी तरह का वेपन बना रही थी। फेफे उस वेपन को ताकतवर और धारदार बनाने के लिए उसके अंदर जेड एस नाम का क्रिस्टल में मिला देती है, जिसकी कीमत कुछ कम नहीं है। लेकिन फेफे जोंगजी को बचाने के लिए ये सब कुर्बान कर देती है। फेफे का वेपन जैसे जैसे बनता जाता है तो इधर जोंगजी की भी प्रोग्रेस लगातार बढ़ती जाती है। लेकिन उतनी ही देर में वो सभी मॉन्स्टर्स उसको खाते भी जा रहे थे। जब शरीर का कोई हिस्सा ही नहीं बचेगा तो अवेकन होने का क्या ही फायदा होगा। इसीलिए जोंगजी अपने मन के अंदर सोचता है इससे कोई फर्क नहीं पड़ता है कि मैं कितना ताकतवर हूँ, लेकिन अगर ये सारे मॉन्स्टर्स मेरी बॉडी को ही खा जाते हैं और अगर ब्लैक कार्ड नीचे गिर जाता है तो रिकार्नेशन फेल हो जाएगा, जिसका मतलब है कि मैं इस बार सच में मारा जाऊंगा। लेकिन ये साली अवेकनिंग की लाइट भी सिर्फ निराशा दिखा रही है और कुछ भी नहीं। लेकिन उसी टाइम पे जोंगजिंग की अवेकनिंग हो जाती है और उसकी एचपी फिर से बढ़ने लगती है। जोंगजिंग अपने मन के अंदर सोचता है कहीं ऐसा इस वजह से तो नहीं हो रहा है क्योंकि जब मेरी अवेकनिंग हो रही है तब मेरे ऊपर लगातार अटैक होते जा रहे हैं। लेकिन अगले ही पल वहां पे फेफे आती है जिसने अपना वेपन कंप्लीट कर लिया था और वो वेपन सच में इतना ज्यादा धारदार था कि फेफे भी बड़ी आसानी के साथ उन मॉन्स्टर्स का सर काट देती है। जिसके बाद फेफे जोंगजी से कहती है कि मैंने इस मॉन्स्टर को तो मार दिया है, लेकिन अगर तुम हिल सकते हो तो जल्दी से खड़े हुओ और बाकी सभी मॉन्स्टर्स को मार दो। लेकिन अगले ही पल वहां पे एक दूसरा मॉन्स्टर आ जाता है जो कि फेफे का पीछा करने लगता है और उसके ऊपर अटैक कर देता है। फेफे चिल्लाते हुए कहती है कि मेरी मदद करो और वो मॉन्स्टर उसे खाने ही वाला था। लेकिन अगले ही पल जोंगजी आगे बढ़ता है और उस मॉन्स्टर को बीच से काट देता है। को काटने के बाद फेफे से कहता है कि ये हथियार सच में कमाल का है, इससे मैं इन मॉन्स्टर्स को पेपर की तरह काट सकता हूँ। जोंगजी फेफे से कहता है कि तुम कमाल की हो और तुम्हारी स्किल्स भी कमाल की हैं, तुम मेरे लिए एक खजाने की तरह हो, इसीलिए मैं तुम्हें खजाने की तरह ट्रीट करूंगा और तुम्हारी रक्षा करूंगा। फेफे अपनी तारीफ करते हुए कहती है ये तो बस कुछ भी नहीं है, अगर मेरे पास थोड़ा सा और टाइम होता तो मैं इसे अच्छा भी बना सकती थी। लेकिन उससे पहले हमें कुछ जरूरी करना है, हमें सबसे पहले इस वेपन को नाम देना पड़ेगा। लेकिन तभी जोंगजी देखता है कि उनके ऊपर एक और मॉन्स्टर ने अटैक किया है। जोंगजी जल्दी से आगे बढ़ता है और वो फेफे को बचा लेता है। जिसके बाद हमें पता चलता है कि उनके ऊपर उसी डॉग ने अटैक किया था को जोंगजी ने पिछली जिंदगी में टेम कर लिया था।
जिसके बाद जोंगजी फीफे से कहता है कि हमें कुछ जरूरी काम करना है, इसके बारे में बाद में बात करेंगे, अभी के लिए तुम मेरे पीछे रहो, मैं किसी भी कीमत पे इन मॉन्स्टर्स को तुम्हें छूने भी नहीं दूंगा। फीफे शर्माते हुए अपने मन के अंदर सोचती है ये लड़का तो सच में कमाल का है और मैं इसके ऊपर भरोसा कर सकती हूँ। जिसके बाद वो मॉन्स्टर जोंगजी के ऊपर अटैक करता है तो जोंगजी अपना वेपन लेके आगे बढ़ता है और उसकी टांग को आसानी के साथ काट देता है। जिसके बाद जब वो पीछे मुड़ के देखता है तो अभी भी दो बीस्ट बचे हुए थे। जोंगजी अपने मन के अंदर सोचता है कि ये पहले से ही काफी घायल हैं, इसीलिए इनसे निपटना आसान होना चाहिए। लेकिन अचानक से वहाँ पे कई सारे बीस्ट आ जाते हैं जिनको देख के जोंगजी अपने मन के अंदर सोचता है कि अब ये मुश्किल होने वाला है। जिसके बाद जोंगजी आगे बढ़ता है और एक एक करके जितने भी बीस्ट उसके रास्ते में आते हैं वो उन्हें बड़ी आसानी के साथ मक्खन की तरह काट देता है। जोंगजी अपने मन के अंदर सोचता है मेरी अवेकनिंग और इस वेपन के साथ मुझे इनके साथ निपटने में जरा सी भी दिक्कत नहीं होगी। लेकिन तभी जोंगजी की नजर एक बीस्ट के ऊपर पड़ती है जो कि मेज हीलर था और वो बाकी बीस्ट को हील करता जा रहा था। जोंगजी अपने मन के अंदर सोचता है मुझे इस बीस्ट को मारना पड़ेगा, नहीं तो ये फाइट लंबी स्टेमिना वाली चलती जाएगी और आखिर में मैं ही मारा जाऊंगा। फिर जोंगजी से कहती है कि अभी भी दो बीस्ट बचे हुए हैं। जोंगजी उससे कहता है कि हमें सबसे पहले हीलर से निपटना होगा। लेकिन तभी जोंगजी को आइडिया आता है अगर जोंगजी उस हीलर बीस्ट को टेम कर लेता है तो इससे फायदा उसे ही होगा। जिसके बाद वो आगे बढ़ता है और बाकी बीस्ट्स को मारने लगता है। लेकिन तभी उसकी नजर फीफे के ऊपर पड़ती है जो कि उस बड़े बीस्ट की तरफ जा रही थी जो कि हीलर है। जोंगजी अपने मन के अंदर कहता है कि प्लीज मेरे लिए मुसीबतें खड़ी करना बंद करो। लेकिन तभी वो बीस्ट अचानक से जोंगजी के पीछे आता है और उसके ऊपर तगड़ा अटैक करता है। इसी बीच हम लोग फीफी को देखते हैं जो कि उस बीस्ट के ऊपर अटैक करती है और ये कहती है कि मैं तुम्हें काट लूंगी जिससे तुम मारे जाओगे, और वो सच में उसे काट भी लेती है। इधर हम लोग जोंगजी को देखते हैं जिसके ऊपर एक दूसरे बीस्ट ने अटैक किया था और जोंगजी का काफी ज्यादा खून बह गया था, इसीलिए उसकी बॉडी कमजोर होने लगती है। लेकिन तभी जोंगजी देखता है कि उस बड़े से बीस्ट ने फीफी को पकड़ लिया है जो उसका गला दबा के उसे मारने वाला था। तो फिर जोंगजी जल्दी से अपने वेपन को उठाता है और एक ही झटके में दूसरे बीस्ट का गला काट के उस बड़े वाले बीस्ट से कहता है कि उसे छोड़ दो, मेरे पास आओ। जिसके बाद वो बीस्ट आगे बढ़ता है और वो जोंगजी के सीने के अंदर अपना पंजा घुसा देता है। लेकिन जोंगजी कहता है कि इतनी दूरी काफी होगी। जिसके बाद जोंगजी उस बीस्ट को टेम करने की कोशिश करने लगता है। जिसके बाद जोंगजी अपने प्यूरिफाइड टेम का इस्तेमाल करता है, लेकिन वो बीस्ट अभी भी जोंगजी को घूरते हुए देख रहा था, इसीलिए जोंगजी को लगता है कि उसका प्यूरिफाइड टेम फेल हो गया है। तभी फेफे जोंगजी से कहती है कि मुझे छोड़ के जल्दी से यहाँ से भाग जाओ, और जोंगजी उस बीस्ट से कहता है कमीने मेरे पास आओ। लेकिन वो बीस्ट डर के मारे जोंगजी के सामने बैठ जाता है और उसके पैर को सूंघने लगता है, जिसे जोंगजी और फेफे दोनों ही हैरान हो जाते हैं। जिसके अगले सीन में हम लोग देखते हैं कि जोंगजी उस बीस्ट के स्टेटस को देख रहा था तो उसे पता चलता है कि इसके स्टेटस सच में कमाल के हैं। जिसके बाद जोंगजी उस बीस्ट से कहता है डॉगी जल्दी से जाओ और फेफे को हील कर दो। जिसके बाद वो डॉगी आगे बढ़ता है और फेफे को हील करने लगता है। फेफे जोंगजी से कहती है ये तो कमाल का है, मेरी सारी चोटें एक ही बार में ठीक हो गई हैं, लेकिन क्या तुमको मुझसे पहले नहीं अपनी चोटों को हील करवाना चाहिए था? मुझसे ज्यादा चोटें तो तुम्हें लगी हैं और तुम्हारा खून बहा है।
जोंगजी फेफे से कहता है, मेरी अवेकनिंग के बाद ये सब चोटें मेरे सामने कुछ भी नहीं है, मुझे इनके बारे में चिंता करने की जरूरत नहीं है। फेफे जोंगजी से पूछती है, क्या हम दोनों पहले मिल चुके हैं और तुम्हें मेरा नाम कैसे पता है, लेकिन मुझे तुम्हारा नाम नहीं पता है। जोंगजी उसे कहता है कि मेरा नाम जोंगजी है और ये मेरा पहला नाम नहीं है, मुझे तुम्हारे बारे में मेरी पिछली जिंदगी के जरिए सब कुछ पता है, क्योंकि मैंने ब्लैक कार्ड का इस्तेमाल करके खुद को रिवाइव किया है। मुझे ये भी पता है कि तुम एक पागल साइंटिस्ट हो जो कि कई सारे रोबोट्स बनाती है और वेपन्स और जितने भी इन्वेंशन तुमने की है मुझे उन सभी के बारे में पता है, क्योंकि हम दोनों पिछली लाइफ में पार्टनर रह चुके हैं। लेकिन अगले ही पल उन दोनों के पेट से आवाज आने लगती है। फिर जोंगजी से पूछती है क्या हम लोगों को स्विगी से कुछ ऑर्डर करना चाहिए। जोंगजी उससे कहता है हाँ ऑर्डर कर लो, लेकिन मुझे पूरा यकीन है कि भले ही इंसान ऑर्डर देने भले ही ना आए, लेकिन कोई मॉन्स्टर डिलीवरी देने जरूर आएगा। इसके बजाय हम लोगों को फ्रिज को चेक करना चाहिए, उसके अंदर जरूर कुछ ना कुछ खाने के लिए होगा। जिसके आधे घंटे बाद हम लोग देखते हैं कि फेफे ने दबा के खाना खाया था और उसका पेट भर गया था। जोंगजी उसे कहता है कि तुमने खा तो लिया है, लेकिन ये खाना और पानी ज्यादा देर तक नहीं टिकेगा, हम लोगों को खाना और पानी ढूंढने की जरूरत पड़ेगी, शायद हम लोगों को बाहर जाके खाना और पानी की सप्लाई देखनी चाहिए। फेफे जोंगजी से कहती है वो ब्रिज देख रहे हो, उसी के नीचे एक मॉल है, मुझे पूरा यकीन है कि वहाँ पे खाना और पानी जरूर होगा, इसीलिए हम लोगों को सप्लाई के बारे में चिंता करने की जरूरत नहीं है। जोंगजी कहता है कि मैं पहले से ही तैयारी कर रहा था अकेले रिसोर्स को इकट्ठा करने के लिए। फेफे उससे कहती है क्या तुम्हारा मतलब ये है कि तुम मुझे यहीं पे अकेला छोड़ने वाले हो? जोंगजी फेफे से कहता है ब्रिज गिरने की वजह से वहाँ पे कई सारे मॉन्स्टर्स होंगे और मेरे पास ये एबिलिटी तो है नहीं कि मैं खुद की रक्षा कर सकूं, तो मैं तुम्हारी कहाँ से करूंगा। लेकिन मैंने इस पूरी बिल्डिंग को चेक किया है, इसके अंदर कोई भी राक्षस नहीं है, इसीलिए ये जगह बाहर के मुकाबले अंदर ज्यादा सेफ है, इसीलिए तुम यहीं पे रुको, मैं जल्दी से वहाँ से सारी सप्लाई लेके आता हूँ। फेफे उसे कहती है ठीक है फिर, लेकिन सही सलामत वापस आना। जोंगजी उसे कहता है मैंने तुमसे कहा है ना कि मैं तुम्हारी रक्षा करूंगा, इसीलिए चिंता ना करो, मैं किसी भी कीमत पे सही सलामत वापस आऊंगा। इसके तीन दिन बाद हम लोग जोंगजी और डॉगी को देखते हैं जो लगातार सफर करते हुए मॉल की तरफ जा रहे थे। जोंगजी कहता है कि ये तूफान तो लगातार बढ़ते ही जा रहा है, तबाही के दिनों के साथ असली लड़ाई तो अब शुरू हुई है। इसके बाद हम लोग जोंगजी को मॉल के अंदर देखते हैं जहाँ पे उसे कई सारी कमाल की चीजें मिली थी, लेकिन तभी उसकी नजर एक फोन के ऊपर पड़ती है। तो जोंगजी इस बार उस फोन को अपने हाथों से ही क्रश कर देता है और कहता है कि मैं पिछली बार इसी के चलते मरा था, इसीलिए मैं इस बार और भी ज्यादा सावधान रहूंगा। लेकिन तभी उसकी नजर कुछ लोगों के ऊपर पड़ती है जिनके ऊपर मॉन्स्टर हमला करके उन्हें खाने वाले थे। जोंगजी अपने मन के अंदर सोचता है कि यहाँ पे कई सारे लोग होंगे, इसीलिए मुझे उनके ऊपर पीछे से अटैक करना होगा। इसके बाद जोंगजी उनके पीछे जाता है और वो सबसे पहले डॉगी को आगे भेजता है एक मॉन्स्टर के ऊपर अटैक करने को। डॉगी जल्दी से आगे बढ़ता है और वो अकेले ही एक मॉन्स्टर को मार गिराता है। इसके बाद जोंगजी आगे बढ़ता है और वो भी दूसरे मॉन्स्टर को आसानी के साथ मार देता है। इसके बाद जोंगजी उन लोगों से कहता है कि मैं तुम्हें फ्री की एडवाइस देता हूँ, यहाँ से खाना ले लो और चुपचाप बेसमेंट के अंदर छुप जाओ। अगर तुम लोग जरा से भी हलचल नहीं मचाते हो और ज्यादा परेशानी खड़ी नहीं करते हो तो फिर इस बात की ज्यादा संभावना है कि तुम लोग जिंदा बच सकते हो।
जिसके बाद जब जोंगजी बाहर की तरफ देखता है तब बाहर कई सारे मॉन्स्टर थे और वो अपने मन के अंदर सोचता है कि आवाज इनके लिए अलार्म की तरह है, इसीलिए मुझे ऊपर के फ्लोर में जाना पड़ेगा, लेकिन यहाँ पे बिजली भी नहीं है, इसीलिए मुझको सीढ़ियों का इस्तेमाल करना पड़ेगा। लेकिन जब जोंगजी सीढ़ियों की तरफ जा रहा था तब उसे किसी की आवाज सुनाई देती है जो कि कह रहा था कि मुझे बचा लो। और जब जोंगजी अपने ऊपर देखता है तब एक लड़की ऊपर की तरफ से नीचे गिर रही थी। वो लड़की सीधा आके जोंगजी के ऊपर गिरती है, जिससे जोंगजी के हाथ संतरों के ऊपर चले जाते हैं, जिससे वो दोनों ही शर्माने लगते हैं। लेकिन जोंगजी था मेरी किस्म का और वो उन्हें दबाते हुए कहता है, हम्म संतरे बड़े हैं। जिसके बाद हम लोगों को बस एक चट की आवाज आती है और वो लड़की जोंगजी से कहती है कि तुम तो इंसान हो, कोई मॉन्स्टर नहीं हो। हम लोग देखते हैं जोंगजी को उसके कर्मों का फल मिल गया था और जोंगजी डॉगी की तरफ देखते हुए कहता है, कम से कम मारने से पहले देख तो लिया करो कि किसको चट्ठा मार रही हो। लेकिन वो लड़की चिल्लाते हुए जोंगजी से कहती है, लेकिन तुम्हारे पीछे तो एक मॉन्स्टर है। जोंगजी उसे कहता है कि चिल्लाना बंद करो, नहीं तो तुम बिल्डिंग के जितने भी मॉन्स्टर हैं उन सभी को यहीं पे बुला लोगी। जिसके बाद जोंगजी उस लड़की को अपने साथ ले जाते हुए सोचता है कि मुझे इसे कहीं पे छुपाना पड़ेगा। जिसके बाद जोंगजी सीढ़ियों से चढ़ के ऊपर वाले फ्लोर पे आ जाता है और उसे वहाँ पे एक स्टोरेज रूम मिल जाता है जहाँ पे वो दोनों छुप जाते हैं। फिर जब जोंगजी झीरों से झांक के देखता है तब उसे पता चलता है कि जहाँ पे वो लोग थे वहाँ पे कई सारे मॉन्स्टर आ गए थे। अगर मैं गलती से भी बाहर निकल गया तो ये पक्का मुझे खा जाएंगे। जिसके बाद जब वो पीछे मुड़ के लड़की की तरफ देखता है तब वो लड़की काफी ज्यादा घबरा रही थी। जोंगजी उसके मुंह के ऊपर हाथ रख के उसे कहता है कि बिल्कुल भी चिल्लाना नहीं, नहीं तो मैं तुम्हें बाहर फेंक दूंगा उनका खाना बनाने के लिए, मुंह में जबान दबा के बैठो। लेकिन तभी जोंगजी को महसूस होता है कि उसके ब्लैक कार्ड हिलना शुरू हो गए हैं। वो अपने मन के अंदर सोचता है कि ये आखिर हिल क्यों रहे हैं, क्या कोई ऐसी चीज है जो इन्हें अट्रैक्ट कर रही है। मैं इस लड़की के अंदर से एकदम ताकतवर पावर को महसूस तो कर सकता हूँ, कहीं इस लड़की की वजह से तो ये कार्ड सेक नहीं कर रहे हैं। ऐसा लगता है कि इस लड़की के अंदर अवेकनर बनने का पोटेंशियल छुपा हुआ है। वो लड़की डरते हुए जोंगजी से पूछती है, क्या तुम एक अच्छे इंसान हो? जोंगजी उसे कहता है, बिल्कुल, मैं बिल्कुल अच्छा इंसान हूँ, अगर यकीन ना हो तो कुत्ता बन के दिखा दूं। लेकिन वो लड़की डर के मारे कोने के अंदर घुस जाती है और जोंगजी से कहती है, लेकिन तुम्हारे पीछे तो वो मॉन्स्टर है। जोंगजी उसे कहता है कि तुम्हें चिंता करने की जरूरत नहीं है, ये मेरा पेट है और ये तुम्हें चोट नहीं पहुंचाएगा। जिसके बाद वो लड़की आगे बढ़ती है और जोंगजी से कहती है, अगर तुम अच्छे इंसान हो तो फिर ये लो, ये तुम्हारे लिए। और जब जोंगजी उस पेपर को पढ़ता है तब उसके ऊपर लिखा हुआ था, अगर ये लड़की तुम्हें कहीं भी मिल जाती है तो इस नंबर के ऊपर कांटेक्ट करो, या फिर इस बेवकूफ लड़की को ग्रीन सिटी के बिल्डिंग नंबर चौदह से एक पे भेज दो, मैं बड़ी शुक्रगुजार रहूंगी। लिन मू जू। कोंगजी उस लड़की से पूछता है, दीदी ये चीज क्या है? वो लड़की बताती है कि ये मेरी बड़ी बहन ने दिया था और उसने मुझसे कहा था कि अगर मैं गलती से कहीं भी खो जाती हूँ तो फिर अगर मुझे कोई अच्छा या फिर पुलिसमैन मिलता है तो मैं उसे वो दे दूँ, जिसके बाद वो लोग मुझे घर पे छोड़ देंगे, ऐसा मेरी दीदी ने कहा था। दोस्तों क्या तुम लोग मुझे बता सकते हो कि इस लड़की का आईक्यू कितना है? जोंगजी अपने मन के अंदर सोचता है, ये तो हिरन की बच्ची है, ऐसा लगता है कि ये अपनी मम्मी से बिछड़ गई है, मुझे जल्दी से इसको अपने पास रखना होगा, नहीं तो सलमान बोई आके इसका शिकार कर लेंगे। जिसके बाद जोंगजी उस लड़की से कहता है, अगर तुम मुझे फॉलो करती हो तो वो रास्ता सबसे सेफ होगा।
जिससे वो लड़की काफी खुश हो जाती है और उछलने कूदने लगती है। कोंगजी उसे कहता है मेरा नाम कोंगजी है, तुम मुझे यही बुला सकती हो। वो लड़की कहती है मेरा नाम लिन साओली है और तुम मुझे साओली बुला सकती हो, मेरी बड़ी बहन मुझे यही कह के बुलाती है। इसके बाद जोंगजी आगे बढ़ता है और वो दीवारों के ऊपर हाथ मारते हुए कहता है मेन डोर से बाहर जाना मेरी जिंदगी की सबसे बड़ी गलती होगी, इसीलिए हमें कोई और दूसरा रास्ता ढूंढना पड़ेगा। लेकिन तभी जोंगजी के पास सिस्टम की तरफ से नोटिफिकेशन आता है। नोटिफिकेशन अचानक आने की वजह से जोंगजी घबरा जाता है और चिल्लाते हुए कहता है जब भी ये सिस्टम मुझे नोटिफिकेशन देता है तब मैं चौंक जाता हूँ। सिस्टम जोंगजी को बताता है गोल सिटी के अंदर तीस हजार से भी ज्यादा सर्वाइवर्स हैं और उस सिटी को सेफ जोन में बदल दिया गया है और एक अवेकनर होने के तौर पे जोंगजी को सिटीजन्स की मदद करनी पड़ेगी इस जगह को छोड़ के जाने में। मिशंस की डिटेल्स में जोंगजी को बताया जाता है कि हर एक अवेकनर अपने साथ तीन लोगों को लेके जा सकता है और वो सभी लोग जितनी ज्यादा दूरी तय करेंगे उसी के मुताबिक उन लोगों को गोल्ड ट्रेजर बॉक्स मिलेंगे। और इस मिशन को पूरा करने के लिए जोंगजी के पास कुल मिला के छह घंटे हैं। अगर मिशन के दौरान कोई भी सिटीजन मारा जाता है तो उसी के चलते रिवॉर्ड के अंदर कटौती हो जाएगी। जोंगजी अपने मन के अंदर सोचता है ये काफी बड़ा मिशन है तो फिर इसका रिवॉर्ड भी काफी ज्यादा अच्छा होगा, लेकिन तीन लोगों को अपने साथ लेके जाना ये काफी बड़ी चीज है। यहाँ तक कि मुझे खुद का ठिकाना तो पता नहीं है कि मैं सही सलामत सेफ जोन तक पहुंच पाऊंगा या नहीं। अगर वो लोग मेरे ऊपर बोझ बन जाते हैं या फिर मारे जाते हैं तो इससे मेरे एट्रीब्यूट में कमी हो जाएगी, जिससे मेरी सारी मेहनत वो तो बेकार ही चली जाएगी। लेकिन अगर मैं अपने साथ उन लोगों को लेके जाता हूँ जिनके पास अच्छा पोटेंशियल है तो फिर पास होने की क्षमता काफी ज्यादा बढ़ जाएगी। इसीलिए साउली एक अच्छी चॉइस हो सकती है। लेकिन तभी साउली कोंगजी से कहती है ब्रदर कॉन्ग कि आप टूना टूना को भी बचा सकते हैं, वो मेरी बहुत अच्छी दोस्त है, लेकिन मैं उसे ढूंढ नहीं सकी। कोंगजी उससे कहता है कि अच्छे से सोच के बताओ कि तुमने आखिरी बार उसे कहाँ पे देखा था। साउली सोच के बताती है कि उसने टूना टूना को आखिरी बार बगल वाले बिल्डिंग के तीसरे फ्लोर पे देखा था। हम दोनों मिलकर हाइड एंड सीक खेल रहे थे और मैंने सौ तक गिनती करी, लेकिन जब मैंने अपनी आंखें खोली तब मैं उसे ढूंढ नहीं पाई। लेकिन जोंगजी आगे से कहता है बगल वाली बिल्डिंग के अंदर कई सारे मॉन्स्टर थे, शायद तुम्हारे दोस्त। लेकिन साउली आगे से कहती है कि टूना टूना काफी ताकतवर है, वो पक्का ठीक होगी। जोंगजी उसे कहता है चलो ठीक है, मैं तुम्हारी मदद करूंगा तुम्हारे दोस्त को ढूंढने के लिए, लेकिन हम लोग बिल्डिंग की बगल वाली साइड में जाएंगे तो ऊपर से नीचे की तरफ जाएंगे ताकि अगर नीचे से मॉन्स्टर आए तो हम उन्हें अवॉइड कर सकें। इसके बाद जोंगजी अपनी पावर्स को रिलीज करता है और अपनी बगल वाली दीवार के ऊपर हैंडल मार के उसके अंदर छेद कर देता है। जोंगजी बताता है कि मैंने पहले ही चेक कर लिया था कि ये दीवार कमजोर है, इसीलिए हम लोग बाहर से न जाएंगे, यहाँ से जाएंगे ताकि हम सभी लोग मॉन्स्टर को अवॉइड कर सकें और उनसे बच सकें। जोंगजी साउली से कहता है कि मेरे पास ही रहना और किसी भी कीमत पे जरा से भी आवाज मत करना। जिसके बाद जोंगजी अपने सामने कई सारे मॉन्स्टर्स को देखता है और वो साउली से कहता है कि हम लोग सिर्फ ऊपर ही जा सकते हैं क्योंकि तीसरे और दूसरे फ्लोर पे कई सारे मॉन्स्टर हैं। जिसके बाद वो दोनों उन सभी मॉन्स्टर को अवॉइड करते हुए ऊपर की तरफ जा रहे थे। इसी बीच साउली को बहुत गंदी बदबू आती है और जब वो तीनों आगे जाके देखते हैं तब उनकी आंखें फटी की फटी रह जाती हैं क्योंकि सामने की तरफ कई सारे मॉन्स्टर और इंसानों की लाशें पड़ी हुई थीं।
जोंगजी कहता है, इसे देख के बिल्कुल भी नहीं लगता है कि किसी मॉन्स्टर ने ये सब चीजें की होंगी। जिसके बाद जोंगजी साउली से कहता है कि तुम मेरे पास ही रहो, और वो डॉगी से कहता है कि तुम बाहर जाओ और दरवाजे को गार्ड करो और जब तक मैं ना कहूँ तब तक वहां से हिलना नहीं। जिसके बाद जोंगजी जब दरवाजा खोल के अंदर देखता है तब अंदर कई सारे सर्वाइवर्स थे जो कि भूख के कारण इधर उधर तड़प रहे थे। लेकिन उन्हीं के बीच में हम लोग दो लड़कों को देखते हैं जिनके बीच में एक लड़की भी थी। वो लड़की जोंगजी को देख के कहती है, ऐसा लगता है कि वो भी एक अवेकनर है। लेकिन वो बंदा कहता है, ये भले ही अवेकनर हो लेकिन इसके बावजूद ये बहुत कमजोर है। दूसरा बंदा जोंगजिंग से कहता है, बच्चे तो भले ही एक अवेकनर हो लेकिन ये हमारा इलाका है, तुझे यहाँ पे हमारे ही नियम्स को फॉलो करना होगा। अगर तुझको हमारी प्रोटेक्शन चाहिए तो तुझको बदले में हमें कुछ देना होगा। तेरी स्वॉर्ड दिखने में काफी अच्छी है, ये मुझे दे दे, मैं इसके बदले में तुझे कुछ खाना दे सकता हूँ। जोंगजी अपने मन के अंदर सोचता है, मुझे थ्री लेवल पे जाने के लिए अभी भी सत्तर एक्सपीरियंस पॉइंट की जरूरत है, लेकिन ये साले कमीने पहले ही थ्री लेवल पे जा चुके हैं और ये मोटा वाला कमीना है, ये पहले ही लेवल फोर पे है। इन कमीनों ने मुझसे पहले ही लेवल अप कर लिया है। जोंगजी उन दोनों से पूछता है कि बाहर जो मॉन्स्टर मरे पड़े हैं उनको किसने मारा है। पतला वाला बंदा कहता है, उनको मैंने और मेरे इधर जोंग हुआ ने मारा है और अगर तू औकात में नहीं रहा तो हम तुझे भी मार देंगे। जोंगजी अपने मन के अंदर सोचता है कि मैंने उतने ही मॉन्स्टर्स को मारा है जितने इन लोगों ने, लेकिन इसके बावजूद इनको एक्स्ट्रा पॉइंट कहाँ से मिल गए। कहीं इसकी वजह ब्लैक कार्ड्स तो नहीं है कि वो मेरे एक्सपीरियंस पॉइंट्स को एब्जॉर्ब करते जा रहे हैं और अगर ये ऐसा ही चलता रहा तो दूसरे मेरे मुकाबले में जल्दी लेवल अप कर लेंगे। लेकिन तभी वहाँ पे जोंगजी का डॉगी आ जाता है। जैसे ही वो लड़की उस डॉगी को देखती है तो वो चीखते हुए कहती है कि यहाँ पे मॉन्स्टर है, लेकिन वो मोटा बंदा उसके बालों को खींचते हुए कहता है, कमीनी चुप कर, मैंने कहा ना यहाँ पे कोई भी मॉन्स्टर नहीं है। जोंगजी उन दोनों से कहता है, चिंता ना करो, ये मेरा पेट है, ये कुछ भी नहीं करेगा। वो दोनों एक दूसरे की तरफ देखते हैं और मोटा वाला बंदा कहता है, ये बच्चा सिर्फ लेवल टू पे है लेकिन इसके बावजूद इसके पास एक मॉन्स्टर है जो इसकी मदद करता है, जो कि अपने आप में ही काफी कमाल की चीज है। यहाँ तक कि उस मॉन्स्टर को हील करना भी आता है। अगर हम लोग उसे अपना बना लेते हैं तो फिर हम लोग अजयी हो जाएंगे, इंग्लिश में बोले तो इनविंसिबल। जिसके बाद मोटा बंदा आगे बढ़ता है और वो जोंगजिंग से कहता है कि अभी हमने जो हरकतें की उसके लिए माफ करना, और वो उस लड़की से कहता है, होंगलिंग जल्दी से बढ़ो और इसे थोड़ी सी वाइन दो। वो बंदा जोंगजिंग से कहता है, देख भाई मुझे वो लोग पसंद है जो मेरी बात मानते हैं, अगर तो सिर्फ ये लड़की हमारे हवाले कर देता है। लेकिन जोंगजिंग उसकी बात खत्म होने से पहले ही कहता है, ठरके कुत्ते बिल्कुल भी नहीं। पतला वाला बंदा बोलने जाता है कि अपनी, लेकिन मोटा वाला बंदा उसे रोक देता है और वो जोंगजिंग से कहता है कि हम होंगलिंग का इस्तेमाल कर सकते हैं अदला बदली करने के लिए। तभी होंगलिंग उस मोटे वाले बंदे से कहती है कि तुमने कहा था कि तुम मुझे कुछ भी नहीं करने दोगे, लेकिन वो मोटा वाला बंदा उसके थप्पड़ मार के कहता है, चुप। जोंगजिंग इसको देख के उससे कहता है, फक ऑफ, भाड़ में जाओ। जिसी के साथ ही ये एपिसोड यहीं पे खत्म होता है।